Hello everyone, very warm welcome to all of you to Parcham classes. हम चल रहे हैं हमारे आज के सेशन की तरफ जो कि है बैंकिंग अवेयरनेस Current Affairs, हमारा थर्ड वीक ऑफ जून 2024। ओके, सो आइए देखते हैं पहली हेडलाइन, पहली न्यूज क्या है हमारे पास, वो है आरबीआई ने एक बैंक है जिसका नाम है पूर्वांचल कोऑपरेटिव बैंक, उसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया है, ये कहते हुए कि आपका जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी घट रहा है, वो भी खत्म हो गया है, और उसके अलावा जो आपका कैपिटल एडिक्वेसी है वो भी प्रॉपर नहीं है। तो ना ही आपने proper paid up capital maintain कर रखा है, ना ही आपका जो है प्रॉपर जो प्रॉफिट सिस्टम है वो भी चल रहा है, right. Hence as a result RBI ने बोला you are not means like eligible enough now to be a bank. So आपका जो बैंकिंग ऑपरेशंस है अब वो क्वेश्चन मार्क में आ गया। Hence as a result RBI ने बैंक का लाइसेंस कैंसिल कर दिया। अब यहां पर क्वेश्चन आ जाता है डिपॉजिटर्स को लेकर कि जो बैंक में डिपॉजिटर्स हैं यानी कि जो बैंक के कस्टमर्स हैं, अब वो कहां जाएंगे, उनका जो उन्होंने लेट से फॉर एग्जांपल एफडी कराया होगा तो उन, उसका जो इंटरेस्ट है वो उनको कैसे मिलेगा, या एफडी जो कराई है वो जो उनका जो कैपिटल जो सम है वो उनको कैसे मिलेगा, या फिर उसके अलावा जो दूसरे बैंक अकाउंट्स हैं, चाहे वो फिक्स्ड अकाउंट्स हो, चाहे वो, सॉरी, वो मतलब वो एफडीज हो, करंट अकाउंट हो, सेविंग्स अकाउंट हो, कुछ भी अकाउंट्स हैं, तो उनमें कुछ ना कुछ तो भाई डिपॉजिटर है तो पैसे तो रखा ही होगा, तो वो पैसा उनको वापस कैसे मिलेगा, तो उसके लिए भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। Because ऐसे किसी भी कंडीशन में अगर कोई भी बैंक अगर वो अपने ऑपरेशंस क्लोज कर रहा है, उसके लाइसेंस कैंसिल हो रहे हैं, तो उनको बचाने के लिए एक दूसरी ऑर्गेनाइजेशन मौजूद होती है जिसका नाम होता है, यहां पर लिखा हुआ है DICGC, that is deposit investment credit guarantee coordinator या कॉर्पोरेशन। ओके, हम यहाँ पे नाम दे सकते हैं इनको DICGC। अब इन्होंने बोला है कि देखिए हमने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करी है, बैंक को 12.63 करोड़ का जो है फंड भी प्रोवाइड कराया, बट उसके बावजूद भी बैंक अपनी जो पैरों पर है वापस खड़ा नहीं हो पा रहा है। So as it is written here you can see already disbursed rupees 12.63 crore to insure depositors, reflecting a partial coverage of liabilities and effort to mitigate financial losses, but still not good enough to compete as a bank anymore into the market, right? Hence, as a result, DICGC ने बोला हम 5 लाख रुपए तक का जो इंश्योरेंस कवरेज है जो कि हर एक डिपॉजिटर को मिलता है हर एक बैंक में, ओके, वो हम पे कर देंगे और इस बैंक को क्लोज कर देंगे। सो पॉइंट is, अगर हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ हमारे इस 5 लाख रुपए की, तो ये क्या है? तो देखिए पहले न्यूज पूरी समझ लेते हैं। So commissioner for cooperation and registrar of the cooperative societies, क्योंकि कोऑपरेटिव बैंक है तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज का जो स्टैट्यूट है ये उसके थ्रू मेंटेन होता है। इन्होंने यूपी को बोला है, यानी कि यूपी जो हमारा जो डिपार्टमेंट है उत्तर प्रदेश का जो स्टेट है, उनको इन्होंने फाइनलाइज कर दिया है, instructed to initiate the bank's winding up process, okay, and has appointed a liquidator. Liquidator मतलब एक ऑफिसर जो कि अब बैंक में पड़ा हुआ पैसा लोगों को बुला बुलाकर उनको वापस लौटाएगा, और अगर नहीं है तो उनको DICGC scheme के थ्रू पैसा दिलवाएगा, राइट।
So once the liquidation is done, the Deposit Investment and Credit Guarantee Corporation, okay, they will take the further action of providing the, uh, insurance coverage. Okay, so as we can see, जब यहाँ पे बात करेंगे हम DICGC की, तो ये RBI के अंडर काम करने वाली एक संस्था है। ऑब्वियसली अब फाइनेंस से रिलेटेड बातें हो रही हैं तो कौन सी मिनिस्ट्री होगी? Ministry of finance, that is government of India, उनके अंडर काम कर रहे हैं ये। उसके अलावा स्टैब्लिश कब हुए? 1978 में ये स्टैब्लिश हो रहे हैं थ्रू एन एक्ट जिसका नाम था DICGC act of 1961। तो देखो एक्ट 1961 में आया, लेकिन ये स्टैब्लिश कब हुए हैं? ये स्टैब्लिश होते हैं 1978 के अंदर। इनका पर्टिकुलरली काम क्या है, अगर हम सिर्फ और सिर्फ काम की बात करें तो यहां पर लिखा हुआ है, so it ensures all bank deposit such as savings, fixed, current, recurring deposit for any type of bank, uh, that is bank account, limit of rupees 5 lakhs of each depositor in a bank. अगर ऐसा हो जाता है कि बैंक जो है अपने ऑपरेशंस फुलफिल करने में जो है अब वो फुलफिल नहीं कर पा रहा है, थोड़ा सा असमर्थ हो गया है, इनकॉम्पिटेंट हो गया है, तो ऐसे में डिपॉजिटर्स को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। 5 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस कवरेज जो है DICGC provide करा रहा है। Further, it is fully owned subsidiary of Government of India, okay, and run by the RBI. Okay, तो ध्यान रखना है हमें, रन बाय द RBI, यानी कि उसका मैनेजिंग कंट्रोल वगैरह सब किसके हाथ में है? RBI के हाथ में है। उसके अलावा दूसरी चीज यहां पर क्या समझनी है, कौन से मिनिस्ट्री के अंडर काम करते हैं ये? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर काम कर रहे हैं। Okay, then moving forward to the next point, that is Indian Post Payment Bank and Ria Money. Okay, इन्होंने जो है आपस में हाथ मिलाया है। तो ये दो ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्होंने हाथ मिलाया है, India Post Payment Bank, that is in short IPPB, और दूसरा Euronet, world wide Euronet company का एक सब्सिडरी ब्रांच जिसका नाम है रिया मनी। इन दोनों ने हाथ मिलाया है for the sake of what? तो ये दोनों ही ना आप देख पा रहे हैं नाम पेमेंट बैंक। ओके, तो ये पेमेंट कराने के लिए या पेमेंट सर्विसेज को जो है थोड़ा ईज, थोड़ा स्मूथ, थोड़ा सिल्की बनाने के लिए ये कंपनीज काम करती हैं, राइट। तो ऐसे हमारे पास है IPPB, that is India Post Payment Bank, और दूसरा है यूरोनेट कंपनीज के थ्रू मिला हुआ हमारा रिया मनी। तो इनका काम क्या है, जो पेमेंट सर्विसेज हैं, चाहे रिसीव करना हो चाहे ट्रांसफर करना हो, ये उनको आसान बनाती है। तो ये क्या है, एक टाइप के पोर्टल हैं। Portal of what? They are uh, they are just representing what? A portal through which you can transfer the money or receive the money. So as you can see in the point here, the partnership will immediately make international inward money transfer services available at two lakh fifty thousand, oh, sorry, 25,000 post offices location, with plans to expand up to 1 lakh locations. Okay, तो जानी यानी कि हमारा जो रूरल एरिया है ना, उस एरिया के अंदर डोमेस्टिक और इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस को फैसिलिटेट करने के लिए इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ने रिया मनी के साथ जो है कोऑर्डिनेट किया है, right. Okay, so what we can see here, just to benefit the customers in the rural areas और even in those areas where it is not rural, that is remote areas. Okay, यानी कि वो एरियाज जो अभी उतने डेवलप नहीं हुए हैं, गांव देहात के लोकेशंस हैं, यानी कि जो अभी थोड़े से पिछड़े हुए लोकेशंस हैं, वहां पर बात कर रहे हैं हम इनकी। Okay, so as you can see here, extensive postal network with Riya's global reach, customers across India will benefit from the fast, convenient and safe doorstep services, right? So further, as we can see to the next point here, Ria Money, okay, Euronet Worldwide Incorporation offers fast, secure and affordable global money transfer. Okay, obviously, कौन कौन से मोड में? ये physical as well as digital दोनों ही तरीके से ये मनी ट्रांसफर को फैसिलिटेट कर सकते हैं। Okay, so as you can see here, digital as well as physical transactions. किसके साथ टाई अप किया इंडिया में? IPPB, that is India's post payment bank. Okay, so कब बना था ये? ये बनता है हमारा फर्स्ट ऑफ सितंबर 2018 के अंदर। किसके अंडर काम कर रहा है ये? Obviously 100% equity government of India की है। लेकिन एक सरप्राइजिंग फैक्ट अगर हम बात करें, मिनिस्ट्री कौन सी है, तो बहुत ऑब्वियसली फाइनेंस से रिलेटेड कहानी है, तो हम सीधे समझ लेंगे इसको मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस। लेकिन यहां पर आप देख पा रहे हैं ट्विस्ट है, और वो ट्विस्ट क्या है? ट्विस्ट है कि ये काम करेगा, इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक काम कर रहा है मिनिस्ट्री ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के अंदर, ओके, या sorry ministry of communication and technology के अंदर, right. Okay, so this is what the concept is, ministry of communication. Okay, government of India की कौन सी मिनिस्ट्री है, कौन सी ब्रांच है? Ministry of communication. Okay, further remove barriers for the unbanked and underbanked and reach the last mile leveraging a network comprising of 1,60,000 post offices. तो जैसे कि हमने अपने पिछले सेशंस में भी डिस्कस किया है, एक टर्म आता है फाइनेंशियल इंक्लूजन। तो उस फाइनेंशियल इंक्लूजन में हम क्या बोलते हैं कि मैक्सिमम जो हमारी पॉपुलेशन है उसके पास अपना खुद का बैंक अकाउंट हो और वो डिजिटली और फिजिकली भी पैसा ट्रांसफर और रिसीव दोनों कर पाए। तो इन दोनों ही चीजों को फैसिलिटेट करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं मेजॉरिटी ऑफ द बैंक्स को मेजॉरिटी ऑफ द लोकेशंस में ओपन करने के लिए। तो जितने ज्यादा से ज्यादा बैंक खुलेंगे उतना ज्यादा से ज्यादा फाइनेंशियल इंक्लूजन हमारा बढ़ता जाएगा, राइट। और उसी को ध्यान में रखते हुए आईपीपीबी यानी कि इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक ये भी जगह जगह पर खोला जा रहा है और अब ट्रांजैक्शन को फैसिलिटेट करने के लिए वंस अगेन रिया मनी के साथ टाई अप किया गया है। Okay, so as we can see to the next point, it will accept deposits up to maximum of rupees 2 lakhs. तो इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक के, बैंक के अंदर हम कितना डिपॉजिट कर सकते हैं? मैक्सिमम अप टू 2 लैक्स। तो लेकिन अगर हमने 2 लाख रुपए से ज्यादा डिपॉजिट करना है तो क्या होगा? तो भी हम कर सकते हैं, बशर्ते एक कंडीशन आ जाएगी, और वो क्या होगा कि 2 लाख रुपए से ऊपर जैसे ही पैसा गया तो जो आपका इंडियन पोस्ट पेमेंट बैंक का जो बैंक अकाउंट है वो कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? वो कन्वर्ट हो जाएगा पोस्ट ऑफिस सेविंग्स अकाउंट के अंदर।
ठीक है, तो बस इतना ध्यान रखना है हमें कि वैल्यू कितनी रख सकते हैं हम, अमाउंट कितना रख सकते हैं आईपीपीबी के अंदर, टू लैक्स। टू लैक्स से ऊपर अगर जाते हैं तो वो पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट ना होकर अब वो आपका पोस्ट ऑफिस का अकाउंट हो जाता है। ओके, सो ये हमें ध्यान रखना है। उसके अलावा चलते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ, that is the second headline for the day. ADB approves 170 million funds, 170 million dollar funds for India's health system preparedness. ठीक है, तो इंडिया का जो हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको ध्यान में रखते हुए, यानी कि proper medicine, proper doctors, proper hospitals, proper, uh, जो है मेडिकल इक्विपमेंट्स, उनको फैसिलिटेट करने के लिए, उनको एनहांस या अपडेट करने के लिए एशियन डेवलपमेंट बैंक ने 170 मिलियन डॉलर की फंडिंग जो है अप्रूव करी है। किसको ध्यान में रखते हुए? एक टर्म है पॉलिसी। तो किसी भी गवर्नमेंट की हर एक पर्टिकुलर अप्रोच के लिए, हर एक पर्टिकुलर सेगमेंट के लिए अपनी एक पॉलिसी होती है। ठीक, फार्मर्स के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, okay, youth, women, children, the persons with disabilities, scheduled caste, scheduled tribes, backward classes, okay, telecommunication, etcetera etcetera, हर चीज के लिए एक पॉलिसी होती है। तो ऑब्वियसली हेल्थ के लिए भी एक पॉलिसी होगी। तो इंडिया की नेशनल हेल्थ पॉलिसी जिसे अपडेट किया गया था 2017 में, उसको ध्यान में रखते हुए, as you can see here, India's national health policy 2017 which aims to make sure that all और every one of us we do get the good health care. Okay, और उसी को ध्यान में रखते हुए एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक, कितने पैसे इन्वेस्ट कर रहा है? 170 million dollars. Okay, national health policy of 2017 को, अ, जो है ध्यान में रखते हुए। फर्दर एशियन डेवलपमेंट बैंक की अगर हम बात करें तो 1966 में बनता है, 68 मेंबर्स के साथ, ओके, जो कि 49 एशिया पैसिफिक रीजन से ही है। एशिया और जो पैसिफिक वाला जो रीजन है हमारा, ओके, उसको ध्यान में रखते हुए ही 49 मेंबर्स रखे गए हैं यहाँ पे। उसके अलावा अगर आप देखेंगे तो ये मेंबर्स को क्या प्रोवाइड कराता है? लोन, ठीक, technical assistant, grants, equity, okay, just to, uh, just with regard to one motive, okay, and that motive is the social development और the social upliftment. Simple शब्दों में social welfare, as we can see, the social and economic development. Okay, it is committed to what? To eradicate extreme poverty in the Asia Pacific region. कब बना था? फर्स्ट ऑफ सितंबर, सॉरी, 1966 के अंदर बनता है ये। कहां पर? एशिया के ही अंदर। इसका हेडक्वार्टर्स कहां पर बनाया जा रहा है? मनीला, फिलीपींस के अंदर, right. Okay, so it is headquartered at Manila, Philippines. और अगर हम बात करें इसके प्रेजेंट सबसे बिगेस्ट स्टेक होल्डर्स की, तो as you can see here, the US, okay, and Japan, they are the largest shareholders. और अगर हम अपनी बात करें, इंडिया की बात करें, so we are 6.3% okay, of the stakeholders inside the Asian Development Bank. Okay, so ये ध्यान रखना है हमें, मनीला फिलीपींस में इसका हेडक्वार्टर्स है, एशिया में ऑब्वियसली फिलीपींस के अंदर, इंडिया चाइना या यहां वहां नहीं है, right. So next headline, RBI awarded risk manager of the year 2024।
है ना। आरबीआई को एक कंपनी है, ओके, एक ऑब्वियसली इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशन, जिसने risk manager of the year 2024 का अवार्ड दिया है कि सबसे बेहतरीन रिस्क कौन हैंडल कर पा रहा है, तो वो है हमारा Reserve Bank of India. Okay, so as what we can see here, company का नाम है सेंट्रल बैंकिंग। हेडक्वार्टर्स कहां पर है इनका? London, that is in England, United Kingdom का जो पूरा रीजन है उसकी अगर हम बात कर लेते हैं यहाँ पर लंदन रीजन की, तो यहाँ पर इनका हेडक्वार्टर्स है। नाम क्या है कंपनी का? Central banking. अवार्ड किसको दिया है? आरबीआई को, for the sake of what? Risk management. तो कंपनी ने बताया कि एआई और एमएल यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग का सबसे बेहतरीन इस्तेमाल करते हुए आरबीआई ने रिस्क मैनेजमेंट प्रोविजंस को एक नई ऊंचाई, एक नई जो है एक हॉरिजन्स प्रोवाइड कराए हैं। Hence as a result Capital Banking has offered them, और not offered them, sorry, has awarded them with the risk manager of the year award 2024। ठीक, सो जो आरबीआई के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं इनका नाम है mister Harimohan Mishra, sorry mister Manoranjan Mishra. Okay, ये वहां पर मौजूद थे लंदन के अंदर, इन्होंने अवार्ड लिया। ओके, तो ध्यान रखना है आपको, एक नाम आपके सामने मिला है मनोरंजन मिश्रा। कौन है ये? Executive director of the RBI, right. तो इन्होंने अवार्ड लिया था, ध्यान रखना शक्तिकांता दास साहब ने वहां पर अवार्ड नहीं लिया है, जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं उन्होंने अवार्ड लिया है, not the governor, right. Okay, चलिए फिर आगे चलते हैं दूसरे क्वेश्चन, दूसरे पॉइंट की तरफ, that is World Bank supports Chennai sustainable waste management crisis. Okay, तो वर्ल्ड बैंक ने चेन्नई रीजन हमारा, नॉट ओनली चेन्नई एक्चुअली पूरा स्टेट ऑफ तमिलनाडु जो है वहां पर बोला है कि डोंट वरी, आपका जो वेस्ट मैनेजमेंट जो गोल है उसमें हम सपोर्ट करेंगे आपको, not only in the state of, not only in the city of Chennai but the whole state of Tamil Nadu. Okay, so as you can see here, it is planned that World Bank will improve the city's solid waste management methods over the next 20 years, not just in Chennai, but all over the state. And big part of this project is a full study that will look at how garbage is currently handled and come up with ideas for how the city's management policies could be improved. तो जो कचरा है यानी कि जो गार्बेज है उसको कैसे हैंडल किया जा रहा है और साथ ही साथ उसको आगे और कितना बेहतरीन इंप्रूव किया जा सकता है, ठीक, या उस गार्बेज से भी कैसे हम जो है कुछ यूजफुल बना सकते हैं, तो उसको भी ध्यान में रखते हुए जो है रिसर्च किया जाएगा। ऑब्वियसली इसमें पैसे खर्च होंगे, तो वो पैसा कहां से आएगा? अब चूंकि हाथ वर्ल्ड बैंक ने मिलाया है तो वो इन्वेस्टमेंट भी वर्ल्ड बैंक से आएगी। तो आप देख पा रहे हैं दो ही बैक टू बैक न्यूज हैं जो हमें बता रही हैं कि दो बहुत बड़े इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं या इंटरनेशनल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं जो इंडिया में बहुत बहुत भारी अमाउंट में इन्वेस्ट कर रहे हैं।
एडीबी ने 170 मिलियन डॉलर्स की बात करी है। ओके, उसके अलावा वर्ल्ड बैंक, जहां पर अभी ये क्लियर नहीं है कि कितना पैसा इन्वेस्ट होगा, लेकिन हाँ जितना भी होगा इस रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए, वेस्ट मैनेजमेंट गोल्स को जो है आगे कैरी फॉरवर्ड करने के लिए वो पैसा यहां पर वर्ल्ड बैंक के थ्रू आएगा, right. Okay, so moving forward to the next point, that is RBI cancels licence of Mumbai based the City Cooperative Bank. तो जैसे कि हमने अभी पिछले अपने जो फर्स्ट हमारा हेडलाइन था उसमें क्या देखा था कि भाई पूर्वांचल कोऑपरेटिव बैंक का लाइसेंस कैंसिल हुआ है on the very same grounds, profitability को ध्यान में रखते हुए और कैपिटल को ध्यान में रखते हुए, ओके, पेड अप कैपिटल को ध्यान में रखते हुए आरबीआई ने दूसरा एक बैंक है, the same bank, okay, the same conditions, बस बैंक अब ये चेंज होकर मुंबई में आ गया, इसका नाम क्या है, द कोऑपरेटिव सिटी बैंक, इसका भी लाइसेंस कैंसिल कर दिया है। सो ये same conditions, they are same, profitability as well as the capital, okay. और वंस अगेन डीआईसीजीसी क्या प्रोवाइड करेंगे, 5 lakh rupees of the insurance, okay. So deposit insurance credit guarantee coordinator जो है या कॉर्पोरेशन जो है वो पूरा 5 लाख रुपए तक का इंश्योरेंस डिपॉजिटर्स को प्रोवाइड कराएंगे, ओके। सो वहां पर डिपॉजिटर्स को कोई भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं होगी, okay. So next point we have got, bank draws attention of government, that is with regard to the shortage of ATM. तो बहुत सारे ऐसे बैंक्स हैं जिन्होंने हमारे आरबीआई और गवर्नमेंट दोनों को बताया है कि भाई साहब देखिए ऐसा है कि प्रॉपर एटीएम्स, जितने नंबर ऑफ एटीएम्स की रिक्वायरमेंट है उतने नंबर ऑफ एटीएम्स अवेलेबल नहीं है। नियरली अगर आप बात करें तो let's say for example if you can see here 1,26,593 on site हैं और 91,826 ऑफ साइट एटीएम्स हैं हमारे पास। लेकिन फिर भी उसके बावजूद ध्यान में रखते हुए कि we have got the population of 143 crores, okay, this data stands short. Hence, as a result, majority of the banks, they have highlighted this issue to government as well as to RBI. और उन्होंने बोला है कि देखिए ऐसा है, जो हमारा जेम, जेम है, GEM, the government e marketplace, उसके ऊपर जो एटीएम जो हम सोल, uh, सेल करना चाह रहे हैं, जो हम बेच रहे हैं, ओके, वो हमें उतनी क्वांटिटी में और क्वालिटी में अवेलेबल नहीं हो रहा है। और इसका जो है क्रेडिट इन्होंने किसको दिया है, इसका जो है एक्चुअली में किनको इन्होंने जो है जिम्मेदार ठहराया है, इसका जिम्मेदार इन्होंने ठहराया है मेक इन इंडिया कैंपेन को। अब ये सोचने में अपने आप में एक बहुत अटपटी सी बात है, मेक इन इंडिया कैंपेन इस मामले में कैसे जिम्मेदार हो सकता है? तो वो इसलिए जिम्मेदार हो सकता है because make in India campaign के अंदर हम देख रहे हैं इंडिया में एटीएम्स का जो प्रोडक्शन है वो उतने हाई लेवल पर नहीं है। इनफैक्ट यूपीआई आने के बाद ऑब्वियसली बहुत सारे लोगों ने एटीएम यूज करना ही छोड़ दिया है। इनफैक्ट अगर आप भी अपने आप अपने बारे में सोचें कि लास्ट टाइम आप एटीएम में कब गए थे तो आपको भी सोचने की बात हो जाएगी कि अच्छा हाँ याद नहीं आ रहा। और अगर जाते भी हैं तो उतना फ्रीक्वेंटली नहीं जाते हैं हम एटीएम के अंदर कैश विड्रॉ करने के लिए। हमारे पास आज की डेट में नेट बैंकिंग है, यूपीआई है, हम सारा काम कर लेते हैं, but still that doesn't means कि हमें एटीएम्स की जरूरत नहीं है। ओके, आज भी बहुत एक अच्छा खासा चंक ऑफ पॉपुलेशन है जो कैश विड्रॉ कर रहा है, ऐसी बात नहीं है। और हम देख रहे हैं आज की डेट में because of this UPI system only कि यू, जो एटीएम्स हैं इनका अगर आप फ्रीक्वेंसी देखोगे या इनकी अवेलेबिलिटी अगर आप देखोगे तो ये बहुत घट गई है।
Hence as a result जो प्रोडक्शन कंपनीज हैं या जो स्टार्टअप्स हैं वो एटीएम के प्रोडक्शन पे ध्यान नहीं दे रही हैं कि यार इतना ज्यादा जरूरत तो अब है भी नहीं। लेकिन फिर भी बैंकिंग स्ट्रक्चर को ध्यान में अगर हम रखें तो obviously ATM is a need, still it is a need, because हमने डिजिटल ट्रांजैक्शन शुरू किया, इसका मतलब ये नहीं कि फिजिकल ट्रांजैक्शंस खत्म कर दिए हैं। ओके, सो अब ऐसे में गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस के ऊपर जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है जहां पर गवर्नमेंट के प्रोडक्ट्स जो हैं बिक रहे हैं, जहां पर आप इजीली उन्हें परचेज कर सकते हैं, तो ऑब्वियसली वहां पर एटीएम की कमी हो गई है, राइट। अब जब एटीएम की कमी हो गई है तो बैंक लगाएंगे कैसे, राइट। तो ये एक दिमाग में आपको रखने की बात है कि GeM and make in India, okay, ये दो चीजें हैं जो यहाँ पर न्यूज में आई हैं, government e market place and make in India. E market place क्या है, जहां पर ई मार्केट, that is जैसे आपका ऑनलाइन पोर्टल्स होते हैं ना, फ्लिपकार्ट, अमेजॉन वगैरह वगैरह, आप वहां से सामान खरीद सकते हैं। वैसे गवर्नमेंट का अपना एक पोर्टल है जेम, ओके, आप यहां से भी गवर्नमेंट की कोई भी जितनी भी चीजें हैं आप यहां पर खरीद सकते हैं। ओके, सो प्रोडक्शन कहां पर रुक गया है, मेक इन इंडिया पे रुक गया है, ऑब्वियसली because startups उतना ध्यान नहीं दे रही हैं, कंपनीज उतना एटीएम के प्रोडक्शन पे ध्यान नहीं दे रही हैं। Okay, so next what we have got, Dhanlaxmi Bank appoints Ajit Kumar KK as MD and CEO. So Mister Ajit Kumar has been appointed as MD and CEO of what? Of the Dhanlaxmi Bank. Okay, तो तीन साल तक के लिए इनका टेन्योर होगा जो 20 जून 2024 से शुरू होना है। और बैंक ने बोला, धनलक्ष्मी बैंक ने, कि हम अपने जो इन्वेस्टर्स हैं यानी कि जो हमारे शेयर होल्डर्स हैं उनके परमिट का या उनके ग्रीन फ्लैग का और साथ ही साथ जो सेबी का जो दूसरे जो ऑफिसर्स हैं उनके जो रेगुलेशंस हैं उनको ध्यान में रखते हुए हम अभी वेट कर रहे हैं इसको हेड्स अप देने के लिए। जैसे ही उनका हेड्स अप आ जाएगा, okay, Mister K K will take over as the CEO and MD of the Dhanlaxmi Bank. Okay, तो ध्यान में क्या रखना है हमें, नाम मिस्टर के के, ओके, पूरा नाम अगर हम देखें यहाँ पे तो पूरा नाम है अजित कुमार के के। ओके, सो किसके एमडी और सीईओ बन रहे हैं ये ये बन रहे हैं धनलक्ष्मी बैंक के। ओके, कौन कौन से प्रोविजंस यहाँ पे ध्यान में रखने हैं, कंपनीज एक्ट, ओके, तो ये गवर्न कर रहे हैं, और उसके अलावा सेबी के रेगुलेशंस जो हैं ये उनको भी गवर्न कर रहे हैं। क्या होगा इनका टेन्योर? इनका टेन्योर होगा थ्री इयर्स। कब से इफेक्टिव हो गया है ये? ये इफेक्टिव हो गया है जून ट्वेंटी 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 फोर से, राइट। ओके, सो चलिए आगे चलते हैं अपने अगले हेडलाइन की तरफ, that is bad loan restructuring emerges to be a better options for ARCs. So ARCs ध्यान रखना, जैसे एआरसी हो सकता है आपको दिमाग में आ जाए एडमिनिस्ट्रेटिव रिफॉर्म्स कमीशन, तो यस वो भी एक एआरसी होता है, लेकिन बैंकिंग सेक्टर के अंदर भी हमारे पास एक एआरसी है जिसको हम नाम देते हैं क्या, that is asset restructuring companies. Okay, so अब इन्होंने क्या बताया है कि जो बैड लोन्स हैं, ओके, हम उनको ठीक ठाक तरीके से रिकवर कर पा रहे हैं, यानी कि जो एनपीएज हैं, नॉन परफॉर्मिंग असेट्स हैं या नॉन परफॉर्मिंग जो लोन्स हैं, ओके, वो धीमे धीमे हमारे बैंकिंग स्ट्रक्चर से कम हो रहे हैं। और ये किन्होंने बताया है? ये उन्होंने बताया है जो बैंक्स का जो डेप्टर हैं या बैंक्स के जो वो लोग हैं जिनको जिन्होंने बैंक को लोन दे रखा है, जिनसे जिन्होंने बैंक से लोन ले रखा है, ये उनको जो है हैंडल करना शुरू कर देते हैं कि ठीक है आप लोन रिकवर नहीं कर पा रहे, no problem, let it let it be on me, okay, I will take care of it, right. Okay, so bad loan restructuring emerges to be a better option for ARCs. Okay, so what is the whole scenario? Let's see. So ARC's restructured loan asset amounting to rupees 7,948 crores, which is far more than the previous cycle, which was 5,556 crores. Okay, so ARC ने यानी कि asset restructuring company ने बताया कि ऐसा है कि हमारा जो बैड लोन का रिकवरी है वो बहुत अच्छे लेवल पर हो रहा है, हमें ज्यादा स्ट्रेस नहीं हो रहा है। Okay, and we are mean अगर परसेंटेज वाइज अगर आप देखो सो लगभग 8000 करोड़ हो गए हैं ये, 7948 करोड़, राइट, प्रिसाइजली। पिछला साइकिल में इनका कितना था? 5546 करोड़। तो यानी कि अगर अब की बार ये 7500 करोड़ हैं और पिछली बार ये कितने थे? ये पिछली बार 5500 करोड़ थे। तो 2000 करोड़ जो कि एक अपने आप में बहुत बड़ा फीचर एक अमाउंट है, एक उसका जंप मिला है किसको? एआरसीज को। किस मामले में? असेट मैनेजमेंट के मामले में या बैड लोन्स के रिकवरी के मामले में। So as what we can see here, there is a perception that ARCs are more into asset sales than restructuring. है ना, एक परसेप्शन बनी हुई है कि एआरसी जो है ये बैड लोन्स को या जो एनपीएस हैं वो बेच देते हैं, वो रिस्ट्रक्चर करने की कोशिश नहीं करते। लेकिन यहां पर चीजें चेंज हुई हैं और वो क्या है, this year for a change the amount of restructuring exceeds the recovery through asset sale. और ये बात बताई है इनके सीईओ हरिहर मिश्रा ने कि हमें अब की बार अपना कोई भी असेट बेचने की जरूरत नहीं पड़ी है। असेट सेल में डिक्लाइन हुई है, लेकिन रिस्ट्रक्चरिंग में यानी कि उसको रिकवर करने में हमारे पास जो है बेनिफिट हुआ है, प्रॉफिट हुआ है। Okay, so this is what the ARC is. So what we can see here, it is a company, a special type of financial institution that buys the debtors of the bank at a mutually agreed value and attempts to recover the debts or associated securities by itself. वो खुद ही रिकवर करने की बात करते हैं। Then registered under the RBI and regulated through the SARFAESI Act of 2002. जो एआरसी है वो किसके अंडर रजिस्टर होती है? आरबीआई के अंडर रजिस्टर होती है। और इनका जो रेगुलेटिंग स्टैट्यूट है वो कौन सा है? वो है the securities interest act, okay, या पूरा का पूरा securitisation and reconstruction of the financial assets and enforcement of the securities investment sorry interest act, that is SARFAESI act in short 2002। ये इनका रेगुलेटिंग स्टैट्यूट है। और बॉडी कौन सी है, मॉनिटरिंग बॉडी या रेगुलेटरी बॉडी अगर हम बात करें, so that will be RBI itself. Okay, further to the next point, Indian banks are better placed with strong balance sheet. Next headline हमारी जो है उसमें क्या बताया गया है कि इंडियन बैंक्स का जो एनपीए है यानी कि जो नॉन परफॉर्मिंग असेट है वो घट रहा है। ऑब्वियसली पिछली हेडिंग हमने देखी ली है कि एआरसी क्या बोल रहे हैं कि रिस्ट्रक्चरिंग बेटर हुई है, यानी कि लोन की रिकवरी या जो बैड डेप्ट है वो खत्म हुआ है।
Okay, जो बैड लोन है खत्म नहीं हुआ है, सॉरी, वो बहुत कम हुआ है। ओके, तो रिकवरी बढ़ी है। तो ऑब्वियसली अगर पिछली हेडलाइन हमें बता रही है कि रिकवरी बढ़ी है, तो अगली हेडलाइन हमें बता रही है कि जो बैंक्स के जो बैलेंस शीट्स हैं उनमें प्रॉफिटेबिलिटी भी बढ़ी हुई दिखाई देगी। Okay, so as you can see the headline here, Indian banks are better placed with strong balance sheet, low NPAs and higher profits. कौन बता रहा है ये? एक ऑर्गेनाइजेशन, इसका नाम है CLSA, that is Credit Lyonnais Securities Asia. तो एक international financial institution once again जिसने इंडियन बैंक्स को फिर से बताया है कि आपका प्रोसीजर सही जा रहा है, आपके ऑपरेशंस अच्छे जा रहे हैं और आपका प्रॉफिट दिख रहा है, यानी कि डेप्ट जो है कलेक्शन अच्छा खासा हो रहा है। जैसे कि हमने पिछले सेशन में डिस्कस किया था कि कुछ बैंक्स थे जिनमें Canara bank, Punjab national bank का नाम आया था, बैंक ऑफ इंडिया, एक्सिस बैंक का भी नाम आया था, जिनको BAA3 certificate दिया गया था कि इनकी लोन रिकवरी ठीक हो रही है, इनके जो बैड डेप्ट्स हैं, जो बैड लोन्स हैं वो कम हो रहे हैं, मतलब एनपीएज या एनपीएल्स जो हैं वो इनके घट रहे हैं, राइट। तो अभी हम फिर से देख रहे हैं, ये सारी न्यूज हमें फिर से देखने को मिल रही है, right. So this is the concept here कि Indian banks they are placed better with profitability. Okay, so as we can see some very wonderful data here. Okay, so this is what we need to discuss. Indian banks are placed after a roller coaster decade. Balance sheets are strongest they have been over a decade, and profits they rebounded sharply, quadrupling in 10 years. Okay, तो जो quadrupling that is 4x. तो जो बैंक्स की जो प्रॉफिटेबिलिटी है ये पिछले कई सालों में, ओके, या, या पिछले कुछ सालों में हम कह सकते हैं चार गुना बढ़ी है। फोर टाइम्स ये जो है प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी है जो इनके बैलेंस शीट्स पर दिखा रहा है। उसके अलावा जो आरओई है that is return on equity, ये भी जो है अच्छा खासा इसने जो है बूम लिया है 2011 से। तो हम देख पा रहे हैं पिछले करीब करीब तेरह साल का या चौदह साल का डेटा पकड़ लेते हैं, जो इंडियन बैंक्स हैं उनका रिटर्न ऑन इक्विटी भी बढ़ रहा है। तो उन्होंने इक्विटी जितनी भी डाली है जिन जिन कंपनीज में, उनको उनसे अच्छा प्रॉफिट मिला है, उनके प्रिंसिपल अमाउंट पे उनको अच्छा या तो इंटरेस्ट मिला है या तो उनको अच्छा प्रॉफिट मिला है, राइट। व्हाटएवर, मतलब कि उनके पास रिटर्न आया है, रिटर्न ऑन इक्विटी उनका अच्छा आया है, right. First thing. Second thing, जो एनपीएस हैं वो घटे हैं और एनपीएल्स जो हैं वो भी घटे हैं। Hence as a result we can see this data. Okay, that is deposit growth. Okay, what what we can see increased 10% to 15%, okay, over an average of two years. Last two years में जो प्रॉफिटेबिलिटी है या जो डिपॉजिट ग्रोथ है, एक्चुअली not profitability sorry, जो डिपॉजिट ग्रोथ है वो 10 से 15% पे बढ़ी है। And once again same thing is to be related with the concept of financial inclusion. तो आप इसको रिलेट कर पाएंगे कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक जो है उसने रिया मनी के साथ जो है कोऑर्डिनेट क्यों किया है यहाँ पर इंडिया के अंदर, और मैक्सिमम जगहों पर जो है अपना जो डिजिटल और फिजिकल ट्रांजैक्शंस की जो कहानी है उसको लेकर आगे बढ़ रहे हैं। ओके, सो that maximum पैसा जो है बैंकिंग सेक्टर के अंदर आए, यानी कि जो लिक्विडिटी है वो बैंक्स में दिखाई दे, और अगर लिक्विडिटी ज्यादा से ज्यादा दिखाई देगी तो ऐसा डेटा भी हमें देखने को मिलता रहेगा, right. So moving forward, Next point, RBI grants payment aggregator licence to Sab Paisa. अब पेमेंट एग्रीगेटर क्या होता है ना, सबसे पहले वो समझ लेते हैं। जैसे आपका पेटीएम, गूगल पे, फोन पे, कोई भी एक डिजिटल पेमेंट बैंक अगर कोई एक डिजिटल ऐप आप यूज कर रहे हैं, पेमेंट ऐप अगर आप यूज कर रहे हैं, तो उसको आप क्या नाम दे सकते हैं, उसको आप नाम दे सकते हैं पेमेंट एग्रीगेटर। तो जैसे कि पेटीएम है, उसको भी आरबीआई ने लाइसेंस दे रखा है, फोन पे, गूगल पे, व्हाट्सएप पर भी पे हो सकता है आज की डेट में, अमेजॉन पे, एटसेट्रा एटसेट्रा, या भीम यूपीआई हमारे पास एक ऐप होता है, भारत इंटरफेस फॉर मनी करके। ये सब क्या है, ये सब है पेमेंट एग्रीगेटर, राइट। तो उसमें एक नया सिस्टम अब जुड़ गया है, उसमें एक नया जो है एक पोर्टल जुड़ गया है, उसका नाम क्या है, सब पैसा, ठीक, जो कि 2016 में जिसको जिसकी नींव रखी जाती है। ओके, सो ये अब आप यूज कर सकते हैं, इजीली यूज कर सकते हैं बेफिक्र होकर, because इसको किसने हरी झंडी दिखाई है, इसको हरी झंडी दिखाई है आरबीआई ने, ठीक। दूसरा है हमारे पास, दूसरी हेडलाइन है that is Akhil Gupta named as the chairman of Bharti AXA life insurance, ठीक। सो धनलक्ष्मी बैंक में हमने देखा कि मिस्टर के के हैं वहां पर, और यहां पर कौन है, अखिल गुप्ता साहब हैं। ओके, अब ये कौन है, ये बने हैं चेयरपर्सन किसके, भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस के। Okay, so he is currently as the vice chairperson of Bharti Enterprises, और अब बहुत जल्दी अब ये कुर्सी संभाल लेंगे अपनी किसकी, भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस की। भारती एक्सा लाइफ इंश्योरेंस कब आया है आ, हमारे पिक्चर में, that is in the year 2005। Okay, so obviously नाम से क्लियर है ना, लाइफ इंश्योरेंस, तो किस तरफ काम कर रहे हैं ये, ये एक इंश्योरेंस प्रोवाइडिंग कंपनी है। Okay, so moving forward to the next point here, Modi government launches national monetisation pipeline. Okay, national monetisation pipeline है। अब पाइपलाइन मतलब ऐसा दिमाग में आपकी एक पाइप बिछ गई होगी, गैस पाइपलाइन या वाटर पाइपलाइन लाइक that, नहीं, बिल्कुल भी नहीं। पाइपलाइन मतलब एक type of a portal, okay, एक टाइप ऑफ द, एक टाइप मतलब गैस या पानी, वो क्या हो रहा है, ट्रांसफर हो रहा है पाइप के थ्रू। तो वो जो पाइप है वो क्या है, वो एक टाइप का ट्रांसफरिंग एजेंट है। तो उसी तरीके से हम बात कर रहे हैं यहां पर किसकी, national monetisation pipeline. Monetisation pipeline that is transferring model, okay, और अ ट्रांसफरिंग प्लेटफॉर्म। सो पूरी कहानी क्या है हम उसको समझ लेते हैं। Okay, so recently according to the statement of NITI Aayog, assets worth rupees 3.85 lakh crore, अच्छा खासा अमाउंट है अपने आप में, they have been monetized by the government under the national monetization pipeline. ठीक है, क्या बोला जा रहा है कि भाई इनकी लिक्विडिटी बरकरार रखनी है हमें। सो असेट मोनेटाइजेशन ये होता क्या है? Okay, first of all monetization किसे कहते हैं? डीमोनेटाइजेशन तो हमें पता है, ठीक है, लेकिन अब हम वो डी से डीमोनेटाइजेशन से डी हटा के मोनेटाइजेशन कर रहे हैं। So what is that? It is done after the government transfers the revenue rights to the private parties.
Okay, for a specified transaction period in return for the upfront money, a revenue share and a commitment of investment in the assets. तो जब भी ऐसा होता है कि गवर्नमेंट अपना गवर्नमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर किसी प्राइवेट पार्टी को बेच देती है, ओके, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं असेट मोनेटाइजेशन। और उसी को बढ़ावा देने के लिए नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन जो है लाया गया है। और नीति आयोग की एक रिपोर्ट के मुताबिक अभी हमने कितना पैसा लिया है? 3.85 lakh crore, okay, have been monetized by the government under the national monetization pipeline. और असेट मोनेटाइजेशन है, यानी कि मोनेटाइजेशन हो क्या रहा है, तो once again as you can see here, it is done when government transfers the revenue rights, okay, to whom? To the private parties. कि अब यहां से जो भी रेवेन्यू आएगा आप कलेक्ट करके जो है कंसोलिडेट कर सकते हैं, right, for a specified transaction period in return for the upfront money. What is this upfront money? That is a revenue share, है ना। अब ऑब्वियसली कोई भी कंपनी सोशल सर्विस करने तो बैठी नहीं है, ठीक है, उसको रेवेन्यू चाहिए। तो अगर वो किसी भी असेट को अपने अंडर में ले रहे हैं, ठीक, और उसका रेवेन्यू लेकर गवर्नमेंट तक भेज रहे हैं, तो उनको बीच में एक कट दिया जा रहा है, एक कमीशन दिया जा रहा है, तो उसे कट या उसे कमीशन को क्या नाम देंगे हम? उसको हम नाम देंगे the upfront money, that is some share in the revenue, okay. और अभी तक हमने कितना मोनेटाइज कर लिया है? 3.85 लाख करोड़। और ये डेटा हमें किसने दिया है? ये डेटा हमें दिया है नीति आयोग ने, राइट। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, दूसरा पॉइंट देखते हैं। नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन कब अनाउंस की गई थी? सो ये 2021-22 के जो बजट है उसमें अनाउंस किया गया था। इससे टारगेट क्या रखा गया था? 6 लाख करोड़ ओवर 4 इयर्स। तो अभी तक हम क्या देख रहे हैं, 2021-22 के हिसाब से 22 को पकड़ लेते हैं अगर, तो अगले 6 सालों की बात करी गई है, राइट, ओके, सॉरी अगले 4 सालों की बात करी गई है, तो 2026 तक हमें 6 लाख करोड़ रुपए जो है मोनेटाइज कराने हैं असेट मोनेटाइजेशन के थ्रू। अभी तक हम कितना पहुंच गए? 3.85 लाख करोड़। ओके, तो देखा जाए ऑलमोस्ट 60% जो है डेटा हमारा जो है क्लियर हो चुका है अभी भी, लेकिन जो है लंबी दौड़ बाकी है, right. Further, it is prepared by whom? It is prepared by Niti Aayog, okay, and lists potential core assets of central government, ministries and public sector enterprises by uh, for the sake of monetization. ठीक है, तो सिंपल शब्दों में ना इतना ध्यान रखना है कि मोनेटाइजेशन क्या हो रहा है, किस चीज का हो रहा है, ओके। तो उसे देखो एक चीज क्लियर रखनी है कि बेचा नहीं जा रहा है, सिर्फ और सिर्फ प्राइवेट पार्टीज को दिया जा रहा है for the sake of collection of revenue. बदले में उनको क्या दे दिया जा रहा है? Upfront money, that is the revenue share. Simple सी बात है, कहानी खत्म, ठीक है। और ये सारा डेटा कौन तैयार कर रहा है? Obviously just one organisation, that is NITI Aayog. Okay, moving forward to the next point, Paytm names ex SEBI official Rajiv Agarwal as non executive independent director. ठीक, सो राजीव अग्रवाल को क्या नाम दिया दिया गया है कि आप जो हैं हमारे नॉन एग्जीक्यूटिव इंडिपेंडेंट डायरेक्टर होंगे। ओके, <clears throat> So as what we can see here, okay, Neeraj Arora, the former chief business officer of WhatsApp, has resigned from the board of 197 Communication, that is the parent company of the Paytm. Okay, Neeraj Arora was a key figure in negotiating the WhatsApp merger deal with the media major, that is Facebook. Paytm has onboarded former whole-time director, market obligate, uh, regulator, uh, SEBI के राजीव अग्रवाल, जो कि एक इंडिपेंडेंट डायरेक्टर की तरह काम करेंगे। कितने सालों के लिए? अगले पांच सालों के लिए। ओके, तो बस इतनी सी न्यूज आपको ध्यान रखनी है कि पेटीएम ने अपॉइंट किया है किसे? राजीव अग्रवाल को। किसने रिजाइन किया है? नीरज अरोड़ा ने। नीरज अरोड़ा का नाम क्यों है ज्यादा बैंकिंग स्ट्रक्चर के अंदर? Because ये वही हैं जिन्होंने व्हाट्सएप और फेसबुक के मर्जर के टाइम पीरियड पर वहां पर व्हाट्सएप पे को ध्यान में रखा था। Okay, negotiating the WhatsApp merger deal with social media major Facebook, right? Okay, social media major that is Facebook. नाम क्या है? नीरज अरोड़ा। इन्होंने छोड़ दिया है। इनको कौन रिप्लेस कर रहे हैं? इनको रिप्लेस कर रहे हैं हमारे Rajiv Agarwal. Okay, so next comes the next news is here with regard to the cabinet approves rupees 7,453 crore funding for offshore wind projects of Gujarat and Tamil Nadu coast. अब देखो पैसा कितना आया है, ठीक है, 7,453 करोड़ रुपए है जो कि सेंट्रल कैबिनेट ने अप्रूव कर दिया है। लेकिन एक टर्म आया है यहाँ पे, offshore wind project of Gujarat and Tamil Nadu. Offshore wind क्या होता है? ओके, तो आप ये जो चीज देख पा रहे हैं, इनको हम ऑब्वियसली नाम जानते हैं विंड मिल। तो ऑफशोर क्या और सी शोर क्या होता है? सी शोर जो कि ऑब्वियसली समुद्र में है या समुद्र के किनारे है। ऑफशोर क्या है? जो समुद्र से बहुत दूर है, राइट। तो आप देख पा रहे हैं ये इसको जो है जमीन पे ही लगाया गया है, दूर दूर तक समुद्र का नामो निशान नहीं है, राइट। सो ऑफशोर प्रोजेक्ट है ये, राइट, ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट। कितना पैसा? 7,453 करोड़, 7,453 करोड़। कहां लगाया जा रहा है? गुजरात नॉर्थ वेस्ट के अंदर और साउथ में यानी कि द्रविडियन रीजन में अगर हम चल रहे हैं तो यहां पर आ जाएगा हमारा Tamil Nadu. Okay, then moving forward to the next point, viable gap funding. Okay, ये है क्या? Okay, what is with regard to this pro, uh, project name, that is viable gap funding. So viable gap funding scheme aims at promoting infrastructure project. जो वायबल गैप फंडिंग है वो किसके लिए होती है? देखिए नाम क्या है यहाँ पे, ओके, टर्म क्या आया है, viable gap, okay, gap funding. तो उन एरियाज में पैसा लगाने के लिए जहां पर पैसा लगाना जरूरी तो था लेकिन शायद हम भूल गए या शायद नहीं लगा पाए, समय पर नहीं लगा पाए मे बी, और अब वहां पर कुछ तो भी क्राइसिस आ गया है, right. Okay, so this is the problem with regard to the viable gap funding. Okay, so total VGF under the scheme does not exceed 20% of the total project cost. ठीक, तो कितना पैसा लगा सकते हैं मैक्सिमम?
टोटल प्रोजेक्ट का 20%, यानी कि अगर प्रोजेक्ट 100 रुपए तक का था तो इसका जो 20% है यानी कि 20 रुपए, बस उतना ही पैसा वायबल गैप फंडिंग के थ्रू लग सकता है, उससे ज्यादा या उससे कम नहीं। ओके, तो ये हमें ध्यान रखना है। उसके अलावा यहां पर वायबल गैप फंडिंग की अगर हम बात करें, सो क्या रखा गया है यूनियन कैबिनेट, जिसमें हमारे मोदी जी भी थे और कैबिनेट मिनिस्टर भी थे ऑब्वियसली। ओके, उन्होंने बोला कि ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट हमारे लिए जरूरी है। ऑब्जेक्टिव क्या था? To set up first ever offshore wind energy project in India. First ever कहां पर हो रहा है ये? गुजरात और तमिलनाडु रीजन के अंदर। ओके, फर्दर मिनिस्ट्री कौन सी होगी? Ministry of new and renewable energy, that is MNRE. और उसके अलावा टोटल आउटले कितना है? 7453 crores, right. So this is what we need to understand कि वायबल गैप फंडिंग है किसके लिए? ऑफशोर विंड प्रोजेक्ट्स के लिए। ऑफशोर यानी कि जो समुद्र से दूर हैं। Okay, next comes the global economic prospects report of 2023, sorry 2024। और इस रिपोर्ट की अगर हम बात करें, so according to the recently released report, okay, report किसने रिलीज करी है? रिपोर्ट रिलीज करने वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका नाम है World Bank. India is prepared, okay, और is predicted to remain the fastest growing economy globally. और ये डेटा किसने दिया है? ये डेटा वर्ल्ड बैंक ने दिया है कि सबसे ज्यादा जो ग्रोथ रेट है, ओके, दुनिया भर में, वो इस वक्त मौजूदा समय में किसका है? इंडिया का है। जो जीडीपी ग्रोथ फोरकास्ट है हमारा, that is 6.6% right now, जिसको बोला जा रहा है कि 2.6% से ये एनहांस करेगा। Okay, this is what the data given by the World Bank itself. Okay, so now no wonder World Bank Chennai के अंदर, तमिलनाडु रीजन के अंदर इन्वेस्ट कर रहा है, राइट। ओके, why? Because उनके मुताबिक इंडिया रिमेन्स the fastest या the major economies to be growing, right. Okay, so बस ये ध्यान में रखना है और ये भी ध्यान रखना है कि इसीलिए तमिलनाडु रीजन के अंदर इमीडिएटली उनके पैर पड़े हैं। Okay, so as we what we can see here, the World Bank forecast a slower moderation of global inflation that is nearby 3.5% this year. Okay, globally inflation हो रहा है, लेकिन इंडिया में उतना हम देखेंगे अगर तो जो जीडीपी रेट है वो 2.6% से बढ़ रहा है। ठीक है, तो यानी कि ग्लोबल इन्फ्लेशन का कहीं ना कहीं इंडिया को फायदा पूरा पहुंच रहा है। ओके एवरीवन, सो ये ध्यान में रखना है हमें कि इंडिया का जो जीडीपी ग्रोथ रेट है आगे का, वो क्या होने वाला है? 2.6% से बढ़ने वाला है। तो ये डेटा कौन दे रहा है? डेटा वर्ल्ड बैंक दे रहा है। रिपोर्ट का नाम क्या है? Global economic prospect. Okay, चलते हैं अपनी आज की आखिरी हेडलाइन की तरफ, that is with regard to UK surpassed China to become India's fourth largest export market. ठीक है, तो एक्सपोर्ट, हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं या इंपोर्ट कर रहे हैं, हम दोनों ही कर रहे हैं, राइट। हम इंपोर्ट भी करते हैं, हम एक्सपोर्ट भी करते हैं, दुनिया भर की सरकारें करती हैं, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अब इंडिया के अंदर बात करेंगे एक्सपोर्ट करने वाली कंट्रीज, ठीक है, कि सबसे ज्यादा कौन इंडिया के अंदर सामान भेज रहा है, तो उसमें चौथे नंबर पे अब यूके आ गया है, चाइना को पांचवें नंबर पे कर दिया है। Okay, so this is what UK surpassed China to become India's fourth largest export market. Okay, fourth largest ध्यान रखना है हमें, right. <clears throat> So US continued to remain India's largest export destination with 13% growth, followed by UAE, which saw 19% growth. And we have got Russia as well, जो कि 18% growth पर हमारे साथ मौजूद है, यानी कि लगभग 7.1 बिलियन डॉलर का हमने जो है एक्सपोर्ट किया है रशिया से। Okay, so UAE, Saudi, Russia and now UK and then China. Okay, तो ये पांच कंट्रीज हैं जिनके साथ सबसे ज्यादा हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं इंडिया के अंदर, यानी कि लेकर आ रहे हैं सामान। Okay everyone, so this is it. Now the MCQs. DICGC जो डिपॉजिट इन्वेस्ट इंश्योरेंस या क्रेडिट गारंटी कॉर्पोरेशन की हम बात कर रहे हैं, कौन से मिनिस्ट्री के अंडर काम कर रहे हैं? So ministry of finance, government of India. Next, 170 million dollar funding by ADB for the sake of health system preparedness, कौन सी चीजों को ध्यान में रखते हुए रखी गई है? So obviously national health policy 2017, तो यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Policy framework and the governance issues. Next, RBI was awarded the Risk Manager of the Year 2024 by which company or which institution? It was Central Banking. Next, the Asian Development Bank 1966 में जिसको रखा गया, जिसकी नींव, उसका एम क्या है? तो जैसे हमने देखा था social economic development, right? So promote economic development in the Asia and the Pacific region. Next, India's post payment bank launched on September 1, 2018 is owned by, owner कौन है इसके, यानी कि कौन इसको चला रहे हैं, देख रेख कर रहे हैं इसका, that is Ministry of Communication and Information Technology. Then this is the question, this will be homework for you. Deposit Insurance and Credit Guarantee Corporation established under the which act? Okay guys, so act का नाम बताना है आपको, कौन से एक्ट के थ्रू इसे जो है बताया बनाया गया है। बहुत इजी क्वेश्चन है, कोई डिफिकल्टी नहीं होगी आपको आंसर देने में। आंसर जरूर दीजिएगा, जो भी आपका फीडबैक है वो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, आपका इंतजार रहेगा। Okay everyone, so that's it for now from my side. Thank you so much. Bye bye. See you all soon. Take care. Jai Hind.